सब्सक्राइब करो सोबिय六ंश चैनल मिलेगा कुविप करो है और गंटी बजाना मथ पोलना आपढेट सबसे पहले मिलेगा कि मेरे और होप यह बीडियों आंपको पसंद आएगद आए तो लाइक कर देना अगर पसंद नहीं आता है तो डिसलाइक कर देना अगर चैनल में नुए हो तो चैनल को पड़ा पड़्चे क्या करना है और इसके साथ बेल नोटिफिक्शन को क्लिक करके और क्लिक करना है इसके वाज़े से मैं जब भी न्यू वीडियो अब लड़ करूंगा उसका नोटिफिक्शन आपको सबसे पहल होंगा तो चलिए वीडियो को एंजय करते हैं तो चलिए फड़ाफट से इसको अन्बॉक्स कर लेते हैं और देखते हैं इसके अंदर से हमको क्या क्या चीज़ देखने को मिलता है तो आप लोग देख सकते हैं सबसे पहले एक छोड़ा सा स्क्लिप देखने को मिलता है उसके बाद आप देख सकते हैं जूप के तरफ से आने बाला 32 वाट का स्टेरियो सेंड प्रवाइट करने बाला एक बूम बॉक्स है तो चलिए इसको एक बाद चलो और से देख लेते सकते हैं इस पर डाइरेक्ट चीप लगाकर यूज़ कर सकते हैं या फिर आप यहां पर पेंड्राइब लगाकर भी इसको यूज़ कर सकते हैं और उसके साथ आक्स कोविल का भी सापोर्ट आपको मिल जाता है और यहां पर एक एफम का सापोर्ट भी आपको मिलता है तो च सबसे पहले हम को पूर्स सपीक कंग के तरफ से आने वाला वह यो जो स्पीकर है मतलब जो 20 वॉम बॉक्स है वह है और उस के साथ एक चोटा सा पैकिट निकल का चुका है तो चालर बाला पैकिट को ही सबसे पहले हांँबारे直घ छोटा मिलता साथ तो अब देख सकते हैं यहां पर आपको एक वारेंटी कार्ड देखने को मिल जाता है और उसके साथ ग्यानवरी पाते वाला एक कागज मिलता है मतलब मैनुल मिल जाता है तो उसका अंदर और एक छोटा सा पैकेट है तो उसको भी अनबॉक्स कर लेते हैं मतलब खोल के देखते हैं क्या-क्या है तो अब देख सकते हैं वहापर कुछ तार है मतलब तो देखते हैं उसमें क्या-क्या है तार तो सबसे पहले एक aux cable आपको देखने को मिलता है और उसके बाद आपको एक usb to micro usb cable देखने को मिलता है इसके साथ कोई भी adapter आपको देखने को नहीं मिलता है तो इस wrap को थोड़ा सा फोल लेते हैं और देखते हैं इस समान को मतलब इस boom box को यहां पर आपको एक छोटा सा जगा मिलता है मतलब एक छोटा सा स्क्रीन देखने को मिलता है जो समने के तरफ है और यहां पर आप देख सकते हैं समने के तरफ four speaker है जिसमें जो बड़ा वाला speaker है वो speaker है छोटा वाला speaker सिफ डिजाइन है और दोनों तरफ दो बूफर आपको देखने को मिल जाता है तो देख सकते हैं ये एक बूफर है और दूसरी साइड पर और एक बूफर आपको देखने को मिल जाता है तो उपर पर आपको कुछ स्वीज देखने को मिलता है जहाँ पर एक मोड है वालियून आप डाउन है प्ले पॉज है और यहाँ पर आपको बेल्ट इन इक्यूलाइजर देखने को मिल जाता है पीछे में आपको on off switch जो मतलब अगर चाहिए तो एक memory card लगा सकते हैं उसके लिए एक switch मतलब जखा मिल जाता है और उसके बाद आपको ocks cable लगाने के लिए एक जगा मिल जाता है और यहाँ पर आपको एक USB port का जगा मिल जाता है और इसको चार्ज करने के लिए एक छोटा सा माइक्रो यूजवी पोर्ट आपको देखने को मिलता है तो चलिए सबसे पहले इसको थोड़ा सा टेस्ट कर लेते हैं इसको हमने बाहर टेस्ट किया क्योंकि यह एक बूम बॉक्स है तो ज्यादा अच्छा हमको आउटपूट सुनने को देगा तो इसको टेस्ट करने के बाद मुझे एक चीज मतलब यहाँ पर थोड़ा कमी मैसूस हुई आप लोग जानते हैं अगर आप यूट्यूब से कोई वीडियो मतलब कोई भी म्यूजिक प्ले करते हैं तो वो कम साउंड में प्ले होता है अगर आप इमाजोन से या फिर आप जियो का जो जियो सावन है ऐसा कुछ म्यूजिक एफ से अगर प्ले करते हैं तो साउंड थोड़ा ज्यादा होता है तो यूट्यूब से प्ले करने पे ब्लूटूट से कानेट करके यूट्यूब से प्ले करने पे इसको कोई फरक नहीं पाड़ा था लेकिन अगर आप जियो सावन या फिर एमाजोन का जो है तो ऐसा कुछ एप्लिकेशन चागर प्ले करते हैं तो 80% की उपर अगर आप साउंड रखते हैं तो स्पीकर थोड़ा फट जाता है बाकी सब ठीक ठाकि है अगर पसंद आया है तो वीडियो को जरु से लाइक करना मेरे अगर मेरा चैनल को जरु से सब्सक्राइब कर लेना और उसके साथ साथ में बेल का बटन है उसको क्लिक करके All पे क्लिक कर लेना तो बाई बाई दोस्तो Stay at home, stay safe बाई बाई